विकेट सक्थ रखी गई है यकीन ज़्यादा उच्छाल मिलेगा आज गेन बाज को कैप्टन ने यहाँ टॉस जीत कर तुरंथी बल्ले बाजी का निर्णय ले दिया है आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों के खिलाड़ी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सब का इस शानदार सेडियम में अमपार्स नई गेन के साथ पिज की तरफ बढ़ते हुए है देज गेन बाज को लाया गया है सब तयार इनिंग के पहली गेन के लिए आसानी से खेला एक रन के लिए गेम बाज आपर बागी उखाए बनले बाज मुसीबत में लग रहे हैं अति लोगार्स कार पार्स थाओ्स झॉड्च आसानी साथ तरफ बाज के लिए पर लाज के लिए पर शुबतानी से लिए युड्टान आपके लिए सबस्क्राइब को लॉटना होगा और यह आउट खरार दिया गया है फिक स्क्वीन दे भीमी गेम इस बिच पेक अच्छा विकल्ब होगा सबर्धर शॉट कोई नहीं रोग पाएगा इस गेम को बाउट भी जाने से लेंग काफी जल्दी तिक की वहाँ पर बल्ले बाज नहीं है जब यह मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जागा है कि कमाल गई शौर चौका मिलेगा सुम्डर टाइमिंग के साथ यह शॉट खेला यहां पर लेबाज नहीं बहुत अच्छी रणिंग बिट्विट्विकेट्स लेकवाइस का इस शारा अमपार का टीम के खाते में एक और रन बहुत रिंग रणिंग बिट्विकेट्विकेट्वनों बल्लेबाज उनकी बीच बहुत बल्या थचक यहाँ चाँ काँ बल्ल्लgasव छिन श्या में बाद सली उनकी बाद सुट्ट्श्ट्ट्विकेट्विकेट्स नहीं है का! ठीक से टाइम नहीं कर पाए वहाँ अच्छा शौट दो रंड मिल सकते हैं अच्छा शौट दो रंड मिल सकते हैं अच्छा रंड मिल सकते ही उसका परिणाम तैठा अच्छा अच्छा बैलन्स मेंटें के हम आपर तो बहुती बहतरी गेंबाजी बल्लेबाज को बिलकुल परिशान करते हुए यह आपर आसाने से खेला एक रंड के लिए वाइड द्रो खेलानी द्वारा बाल बचे बल्लेबाज बैचरी गेंबाजी गेंबाज अच्छी ले में लग रहे हैं क्या यह विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं कि अच्छाइब करक्षाट मारा है जीज़ जीज़ बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं अच्छाइब बॉका बिला और कैशिंग किया बल्लेबाज ने साधा रंगेन बाजी और देखा अपने बल्लेबाज ने पूरा फाइदा हुचाइब पाउर प्ले की समाप्ती कफ्तान अब दो से ज्यादा फील्डर्स थर्टी याड सिर्क्ल के बाहर रख सकते हैं अच्छाइब बल्ले का पढ़िया कनेक्शेर और केन गई सीधा हवाई यातरा पर पूरी तरा ने अंतरन मिठे पर लिबास कि अच्छाइब आपर कि अच्छाइब कि अच्छाइब कि कि चौका बैतरी शौर्ट बल्ले बास द्वारा पिछ पे गर्मा गर्मी बल्ले बास और गेन बास के बीच बहस चल रही है कप्तान को परिस्थिती संभालनी होगी कि गेन बास को अपती लाइन एंड लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा कि अच्छाइब बल्ले बास को परिशानी में डाल रहे यहां पर अच्छाइब बल्ले बास बिच्छी गेन पर बड़े अंकमफर्टबल लगे सुन्दर शौर्ट गैपने सीधा चार रंग के लिए साधा रंगेन बाजी और देखा आपने बल्ले बाद ने पूरा फाइदा उठाया गैप में खेला है और रं मिलेंगे इस दिशा में ये थ्रो विकेंट से दूर थी थमाकेदार बल्ले बादी का प्रदर्शन दोनों बल्ले बाद गौरा अपनी कीन को काफी मजबूस स्थिति में लाके रख दिया इन्होंने देखे स्पिनर को इस पिच पर किता परचिस मिलता है बना शॉर्ट भेदरिन टाइमिंग ठेनन के लिए क्या पढ़िया खेला है एक कॉन्फिडेन शॉर्ट बल्ले बादों को पाउंडरीस की आवश्यक्ता है ये रन रेट बढाने के लिए शॉर्ट पर नियंतर नहीं रख पाए बल्ले बाद बढ़िया थ्रो स्टंप्स के बेहत करीब कफ्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज़ किया है आसानी से केला एक रन के लिए अच्छा त्रो फिल्डर का तेंज और बिल्कुल थिकाने पे पाल पाल बचे बल्ले बाद प्रितरीन गेंवाजी बल्ले बाद जरूर पिछली गेंवारे में सोच रहे होंगे अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा बढ़िया फीर और या उट बढ़िया फिकापस को काफी निरास लग रहे हैं अगली बारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दोर आए समझ नहीं आया हमें क्या करना चाहते थे बल्ले बाद वापस बविलन लौटना पड़ेगा यह गेंवार गई है पर ज्यादा दूर नहीं कोई फील्डर मौज नहीं वाँ स्पिन गेद माज वापस आते हुए रणिंग बट्वीन दो विकल बैतर हो सक्ती थी वहाँ पर मिल गया विकल वाँ किस देजी के साथ कैच पकड़ा है खिलाडी ने इसा नगा मानू बिजली के रफ्तार है इनके पास अन्टी मोवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना पहती इंपॉर्टन्ट होगा जबर्दस गेन बाजी ऐसी बोलिगो खेलना ना मुपकेन बल्ले बाज जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे बैतरी इंपन बोलिगो और कीपर भी उतने ही तेज कराओ करार देते हुए अमपार इस विकेट की तलास थी इने कैपटन काफी कुछ गेन बाज से चत्युराई से गेन बाजी कर रहे हैं गेन बाज से और ये छे रन दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा ये कैच विश्वाद वरा शौट था ये अच्छी बल्लिबाजी बड़ी अप्लेस्मेंट कुछ रन जरूर मिलेंगे बल्लिबाज को काफी मेहनत करने पड़ी ये त्रोक कलेक करने में ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने आसानी से केला एक रन की दी इनिंग्स की समाथी फीलिंग टीम पूरी तरह से तयार लग रही है आपर देज गेन बास को लाया गया है बल्लिबास तयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए आसानी से खेला एक रन की दी स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनन उठा रहे हैं अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा यह पिछ मेरी साथ से काफी बैलेंस लग रही है बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों के लिए बहुती शानदार प्लेस मेर और शार्रण मिलेंगे यहाँ पर बल्ले बाज को यहाँ जोश में खोशनी गवाना चाहिए फील्डर मौजद नहीं है इस दिशा में रन जरूर मिलेंगे बल्ले बाज को स्पिडर आए अटाइक में किसी भी वार्मेट में सिल्डिवल्स और डबल्स सबसे महत्व पूर होते रहें आसानी से केला एक रन के हुए यह करीबी माबरा हो सकता है अच्छो शॉर्ट पस सिंगल ही मिलेगा कमाल के बल्ले बाजी खूब सुर्ट शॉर्ट शॉर्ट और यह फॉर्म में लग रहे है बल्ले बाज सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं काफी सरलता से खेला था यह शॉर्ट पर सीधा फील्डर के पास कि स्पिन गेन बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्पयोग करते हैं यह बाज अच्छी बाज च्छी रुट में बतीछ प्रड़ का रहिए कि सुझ लगे तो अब इसके इन बाद अटाग में इसके साथ पाउर प्लेश समाफ्त हुआ ठीक से टाइम नहीं कर पाए वहाँ देखना होगा क्या गेन बाद शॉट पिज गेन की कोशिश करेंगे इस पिज पे आसानी से खेला एक रण किज ये थ्रो विकेट से दूर थी किसी फील्डर को मौका नहीं वाकर और गेन सीधा सीमा रेखा के बाद लेंग काफी जल्दी पिक की वहाँ पर बल्ले बाज ने गेन बाज को अपनी लाइन एंड लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा अच्छा स्ट्राइग रोटेशन कर रहे हैं और सटिक थ्रो कि अपेक शाथी यहां पे छते हैं, मुट काफी जड़ादेँ हिए्ट काफी वहां कानद artillery प्सक्छात स्ट्राइध वहां का ती प्सक्छाद एंड कर शॉड लियां काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्लिबाज लंबी इनिद खेला चाहते हैं काफी ते दौड लगाई है पहले रण के लिए क्या तो रण मिलेंगे आप काफी मेहनत करने पड़ी ये तो कलेक्टरने में रण रेट बढ़ाने के लिए थोड़े चांसे लेने होंगे अब आसानी से खेला एक रन के लिए बढ़िया थ्रो स्टम्स के बेहत करीब स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनंद उठा रहे है फील्डरों के पीज गैक ठूनने में कामियाब चाफ रन के लिए अच्छा कवर पर फील्डर तो अपने जो कवर ड्राइव उनको जाना संभाल के खेलना होगा अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा इसी भी पॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतुर्पूर होते हैं सिंगल लेकर बल्लेबाद अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं वैथर रिंग बिट्विए दोनों बल्लेबाद उनकी बीच क्या आपने खेल दिया है क्या दूसरा रंच चुरा पाएंगे क्या है क्या वाद बल्लेबाद उनकी बीच्छा रुट्सरा दूसरा रंगे यहा किसीबी वारमाइट में सिंगल दॉल दॉल सबसे मैं दोड़ते हैं अच्छाशो दोरन मिलसे के यां गेम बार्ज के अपीर खापी करीबी मामरा होगा यहां पर वीलस का लगता है कि बलने बार आउट है यहां सब्सक्राइब को लॉटना होगा और यह आउट खरार दिया गया है बिग स्क्रीन ते अंतिमोवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टन्ट होगा तो बहुती बहतरी गेंबाजी बल्ले बाज को बिल्कुल परिशान करते हुए आपट आसानी से केला एक रन के लिए और सटीक थ्रो की अपेक्षा थी यहां पे कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज़ किया है और यह गेंद हमा में और या उचाना होगा दिना पाता खुले इस विकेट की तलास थी ने कैप्टन काफी कुछ गेंद बास से चतूर गेंद बाजी शायद पहली अनुमान लगाया था कि इस तरह का शॉट खेलेंगे बल्ले बास नए बल्ले बास को स्ट्राइक पर रखने की बहुत कोशिश करेंगे यह कप्तान इस विकेट की तलास थी ने कैप्टन काफी कुछ गेंद बास से यह रही पारी की आखरी गेंद आपके सामने अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा विराश शाद्यानथ मिस्स फील्ड किया है उंग्लियों के वीच से निकल गई गेंद बैसरीन फील्डिंग और बोलिंग का प्रतरशन हमें देखने मिला आया पर फील्डिंग टीम ने अप्लेट